हिंदुधर में कलावा का विशेश महत्व है हर शुपकारे और पूजा पाठ शादी वियोहा में हाथ में कलावा जरूर बांदा जाता है इससे मौली ये रच्छा सूत्र भी कहा जाता है हिंदुधर में पंडित मंत्र पढ़कर कलावा बांते है इसके रावा किसी भी धार्मिक कार्यों में कलावा रखना अनिवारे माना जाता है जोति शास्त के अनुसार हाथ में कलावा बांदने से तीन महादेवी लक्षमी मासुरसती माकाली का अशिरवात प्राप्त होता है और व्यक्ति को हर संक्टों से छुटकारा मिलता है कलावा सबसे शुम माना जाता है इसलिए इसे हाथ में बांदने के कुछ नियम है वहीं इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि शादिशुदा महिलाओं को किस हाथ में कलावा बांदना चाहिए और इसके क्या नियम है दरसल कुमारी कन्याओं और पुरुषों को हमेशा दाहिने यानि की राइट हैंड में कलावा बादना चाहिए वहीं विवाहित महिलाओं को बाएं यानि की लेफ्ट हाथ में कलावा बादना शुब माना चाहता है जब भी कलावा बांदे तो अपने हाथों में दक्षुना हमेशा रखे साथी मुठी को बंद रखे इस कलावा कलावा बांदे समय एक हाथ सिर के उपर होना चाहिए वहीं कलावा बांदे समय इस बात का खास ख्याल रखे कि कलावा को हाथ में 3, 5 या 7 बार घुमाई या लपेटे वहीं कुछ लोग कलावा बादने के बाद इसे किसी भी दिन निकाल कर हटा देते हैं लेकिन ऐसा करना अशुब माना जाता है अगर आपको अपने हाथ का कलावा हटाना है या बदलना है तो इसे मंगलवार या शनिवार के दिन ही बदले इस दिन पुराना कलावा काटना या हटाना अच्छा माना जाता है और इसी दित दूसरा नया कलावा भी पहनना शुम माना जाता है वही कुछ लोग पुराने कलावे को हटा कर इधर उधर फेक देते हैं लेकिन ऐसा करना अच्छा नहीं माना जाता पुराने हो चुके कलावे को हमेशा नदी में बहा दे या फिर पीपल के पेड़ के नीचे रख देना चाहिए अमीद करते हो आपको जानकारी पसंद आई होगी फिलाल हमारे इस वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले